जाएँगे। यहाँ लिखा है आठवीं आयत से, इसलिए हम ढांढस बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं। इस कारण हमारे मन की उमंग यह है कि चाहे साथ रहें चाहे अलग रहें, पर हम उसे भाते रहें, क्योंकि अवश्य है कि हम सबका हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हों पाए। दुआ में अपने सर को झुकाएँ और दुआ मांगे। प्रभु मेरी बुद्धि, मेरे ज्ञान, मेरी समझ, मेरी योग्यताओं को शून्य कर खुदावंद होने दे बाप की इस पल से मनमुख से जो निकले परमेश्वर वो तेरा वचन हो और खुदावंद तेरे लोगों के लिए बरकतों का वाइस हो, तेरे लोगों के लिए मन फिराव का आत्मा लेकर आए और खुदावंद हम सब तेरे नजदीकी में बने रहे यीशु के नाम से, आमीन। मैं तो यहाँ पर संत पौलुस किसकी बात कर रहे हैं? यहाँ पर संत पौलुस स्वर्गीय घर की बात कर रहे हैं। यहाँ पर अगर मैं और आप उसकी पहली आयत में दूसरा कुरिन्थियों उसका पांचवां अध्याय उसकी पहली आयत को पढ़ेंगे तो वहां लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा पृथ्वी का सा डेरा सरी का घर गिराया जाएगा, तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसी इमारत मिलेगी जो हाथों का बना हुआ घर नहीं बल्कि अबदी है। यहां पर इस चैप्टर में संत पौलुस किस चीज की बात कर रहे हैं? कौन सा हमारा पृथ्वी का सा डेरा सरी का घर गिराया जाएगा? हैं? शरीर। संत पौलुस इस शरीर की बात कर रहे हैं, इस देह की बात कर रहे हैं जो देह नाशवान है। और संत पौलुस कहते हैं, वो कहते हैं ये पृथ्वी का सा डेरा सरी का घर, ये जो देह है ये गिराई जाएगी, जिससे कि स्वर्ग में एक अविनाशी देह मुझे और आपको मिले। यहां पर संत पौलुस देह की बात कर रहे हैं, लेकिन एक बड़ी अजीब बात है भाई, तो निश्चित तौर पर कई लोगों की जीवन में भ्रांति है कि न्याय तो आत्मा का है, शरीर का न्याय नहीं है। शरीर तो मिट्टी है और मिट्टी में ही मिल जाएगा, है ना। हम सब सोचते हैं ना इस शरीर का कुछ नहीं है, शरीर तो शरीर है। अक्सर हम लोग कहते भी हैं ये शरीर तो जो है मिट्टी में जन्मा है, मिट्टी में मिल जाएगा, न्याय तो न्याय के दिन में होगा। मैं तो अगर न्याय न्याय के दिन में होगा तो इस देह ने जो अपराध किए हैं उसका क्या? इस देह के द्वारा मैंने अपने जीवन में जो जो अपराध करे हैं, चाहे किसी को अनुचित रीति से मारा हो, किसी का इस देह के साथ अनुचित रीति से शोषण किया हो, मैंने इस देह के साथ व्यभिचार किया हो, मैंने इस देह का अनुचित रीति से इस्तेमाल किया हो, खुदावंद ने मेरी देह को तैयार किया था, मेरे हाथों को, मेरे पांव को, मेरी कमर को, मेरे सर को, मेरे मुंह को, मेरी आंखों को, और मेरे शरीर के एक एक अंग को, सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक को खुदावंद ने इसलिए तैयार किया था कि इस देह से खुदावंद को महिमा मिले। उसका क्या जो मैंने अपने देह से अपराध करे, चाहे वो किसी भी रूप में क्यों ना हो। क्या इस देह को सजा नहीं मिलेगी? क्या इस देह का न्याय नहीं होगा? मैं तो निश्चित तौर पे जान लेना, हम में से बहुत सारे संसार में बड़ी भ्रांति में जीते हैं और मैं भी बड़ी भ्रांति में जीता था कि इस देह का कुछ नहीं होना। ये शरीर तो इसलिए है कि खाओ पियो और मौज करो। खुदाई कलाम में लिखा है कि शरीर का और आत्मा का निरंतर बैर है। शरीर और आत्मा एक साथ काम नहीं कर सकते। मैं तो यही तो टास्क है एक मनुष्य की जिंदगी का, क्योंकि खुदावंद ने सृष्टि के प्रारंभ में कभी भी शरीर को आत्मा का बैरी नहीं बनाया था। अगर खुदावंद, अक्सर लोग कहते हैं शरीर का, संत पौलुस ने भी कई जगह जिक्र किया है कि मांस और लहू कभी परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते। संत पौलुस ने कई बार जिक्र किया है कि मैं अपनी देह को मारता और कूटता हूं ताकि ये मेरे बस में रहे। संत पौलुस ने कई बार जिक्र किया है कि मेरी देह जो है ये मेरे वश में नहीं रहती। यीशु मसीह ने भी कहा कि आत्मा तो बलवान है वरन देह कैसी है? दुर्बल है। मैं तो खुदावंद ने, अगर मैं और आप पीछे पहुंचे, ये बहुत सारी भ्रांतियां, बहुत सारी चीजें, कंसेप्शन जो है वो चले आ रहे हैं कि ये देह और आत्मा कभी एक साथ नहीं रह सकते। ये देह आत्मा के विरोध में काम करता है और आत्मा देह के विरोध में। लेकिन ऐसा क्यों? आज की संध्या सवाल यही है कि खुदावंद को अगर यह पता होता कि यह देह मेरी ही आत्मा के विरोध में काम करेगी तो खुदा देह बनाता ही क्यों? इस देह को किसने बनाया? कैसे? खुदाई कलाम में लिखा है कि परमेश्वर ने मिट्टी के पुतले को अपने हाथों से बनाया। इसका मतलब इस देह का बनाने वाला कौन? परमेश्वर। और खुदाई कलाम में लिखा है परमेश्वर ने अपने जीवन का श्वास पुतले में फूंक दिया। तो देह भी परमेश्वर ने बनाई, आत्मा भी परमेश्वर ने बनाई। जब दोनों चीजों को परमेश्वर ने बनाया तो फिर दोनों में आपस में बैर क्यों? क्या ये बैर प्रारंभ से चला आ रहा है? मैं तो खुदावंद ने जब देह को बनाया, खुदावंद ने जब आत्मा को बनाया, तो इनमें बैर नहीं था। आत्मा देह का सपोर्ट करती थी और देह आत्मा का सपोर्ट करता था। लेकिन खुदाई कलाम में क्या लिखा है? खुदाई कलाम में लिखा है शैतान ने जो काम किया मनुष्य ने इस देह के द्वारा सारा झंझट कहाँ से शुरू हुआ? सारा झंझट इस देह से शुरू हुआ। इस देह को आत्मा आज भी बलवान है, आत्मा आज भी जोरावर है, आज भी आत्मा परमेश्वर के सपोर्ट में काम करती है। लेकिन इस देह को मैंने और आपने क्या किया? इस देह को मैंने और आपने अनाज्ञाकारी होकर शैतान के हाथों में दे दिया। क्योंकि शैतान अनाज्ञाकारी होने में ज्यादातर जो क्रेडिट रहा वो किसका रहा? देह का। हमारी देह ने, खुदाई कलाम में लिखा है, हव्वा ने देखा, आँखों का दोष। हव्वा के, हव्वा ने तोड़ा, हाथों का दोष। हव्वा फल खाने के लिए चली, पांवों का दोष। हव्वा को लालच आया, उसने कहा ये खाने में स्वादिष्ट है, मनभाऊ है, उसकी लार टपक गई, उसके स्वाद का, उसकी जबान का दोष। और उसका शरीर जो है वो शैतान के कब्जे में चला गया। और जब मनुष्य का या आदम और हव्वा का शरीर शैतान के कब्जे में चला गया, तो जो चीज शैतान के कब्जे में है वो कभी परमेश्वर की महिमा कर ही नहीं सकता, वो कभी परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जिंदगी जी नहीं सकता। इसीलिए तो खुदाई कलाम में लिखा है, परमेश्वर ने भले ही आदम हव्वा को अदन की वाटिका से निकाल दिया, लेकिन उसके बाद भी क्या कहा, इस शरीर के साथ मैं तुम्हें वापस नहीं लूँगा। ये शरीर तो खुदा नहीं बनाया था, हमारे हाड़ मांस ये किसने बनाया? खुदा नहीं बनाया। अगर खुदा चाहता तो हमें इसी शरीर के साथ भी ले सकता था, लेकिन खुदाई कलाम में लिखा ये मांस और लहू कभी परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते, क्योंकि ये मांस और लहू परमेश्वर के प्रति की हुई अनाज्ञाकारिता का चिन्ह है। और वो सबसे बड़ी अनाज्ञाकारिता क्या है? जो वस्त्र में और आप पहने, खुदाई कलाम में लिखा है मनुष्य का ध्यान जो है आत्मा की बातों को छोड़कर मनुष्य का टोटल ध्यान अनाज्ञाकारी होकर शरीर की तरफ चल पड़ा। इसलिए शरीर की तरफ चलने का मतलब उसने अपने शरीर को सबसे पहला काम क्या किया? सबसे पहला काम किया कि जिस क्रिएशन की परमेश्वर ने आदम और हव्वा को रक्षा करने के लिए रखा था, अपने शरीर को ढांपने के लिए उसने सबसे पहले उसी क्रिएशन को नुकसान पहुँचाया। फल तोड़ने में बुराई नहीं है, फल बने ही तोड़ने के लिए। आदम हव्वा जब फल खाते होंगे तो क्या खाते होंगे? फल ही तो तोड़ के खाते होंगे, क्योंकि परमेश्वर ने उन फलों को बनाया ही इसलिए है कि आदम हव्वा खाएँ। लेकिन डिस्ट्रक्शन कहां है?
पत्ते तोड़ने के लिए नहीं बनाए हैं। पत्ते नहीं तोड़ना, पत्ते तोड़ने से तुम्हें कोई लाभ नहीं है। उस गुनाह को करने से पहले आदम हव्वा कभी पत्ते तोड़ते भी नहीं होंगे, लेकिन जब उन्हें अपने शरीर को ढांपने की आवश्यकता पड़ी तो उन्होंने सबसे पहले अपने अधिकार का मिसयूज किया और अपने शरीर को ढांपने के लिए उस क्रिएशन का नुकसान किया जिस क्रिएशन को परमेश्वर ने उन्हें रक्षक बना के रूप में ठहराया था। मैं तो इस शरीर का वहाँ से जो है परमेश्वर के साथ संबंध टूट गया और तब से मनुष्य निरंतर अपने शरीर की ही चिंता करने लगा। मैं तो आज भी, आज भी मैं और आप कहीं ना कहीं अपने शरीर के ही गुलाम हैं। आज भी मैं और आप पूरी जिंदगी में जो भी गुनाह करते हैं उस गुनाह के पीछे क्या है सबब? शरीर। आज भी मैं और आप आत्मा में गुनाह नहीं करते हैं। आज भी मैं और आप अपनी शारीरिक अभिलाषाओं में ही पड़ते हैं, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो, चाहे वो सेक्स हो, चाहे वो किसी तरह का बैड हैबिट हो, चाहे वो अपने शरीर को आराम देने के लिए चोरी करना हो, चाहे वो किसी को धोखा देना हो। मैक्सिमम गुनाह जो है मैं और आप शरीर के साथ करते हैं और मैक्सिमम गुनाह जो मैं और आप शरीर के द्वारा करते हैं। अब सवाल यह है, जिसके द्वारा गुनाह किया जा रहा है उसको सजा मिलेगी या नहीं? पहला पॉइंट वही, वापस हम फिर वहीं लौट के आए। सपोज करिए मैंने अभी मासूम से कहा, मासूम, जस्ट एग्जांपल, पुरानी मानना, मैंने अभी मासूम से कहा, मासूम एक काम कर, आकाश में चांटा मार। मासूम ने मारा, ठीक, लेकिन गलती दोनों की है या नहीं? मासूम का मेरी कोई गलती नहीं हो, तो भाई साहब ने मुझसे कहा था चांटा मारने के लिए, मैंने मार दिया है। दोनों की गलती है कि नहीं? कहने वाले की भी और करने वाले की। तो जब सजा जिसको मिलेगी दोनों को मिलेगी कि नहीं? दोनों को मिलनी चाहिए कि नहीं? तो भले ही हम अपनी अभिलाषाओं में पड़े, लेकिन गुनाह तो इस शरीर ने भी किया ना। तो इस शरीर का क्या, ये जो हाड़ मांस का मिट्टी है, इसका क्या क्या है? ये तो मिट्टी में मैं जन्मा है और मिट्टी में ही मिल जाएगा। क्या इस शरीर को कभी कभी सजा मिलती है या नहीं? आज की संध्या का सवाल यही है। और खुदावंद के कलाम में इसका साफ साफ जवाब मिला है। खुदा के कलाम में क्या लिखा है? दसवीं आयत में वहाँ लिखा है, क्योंकि अवश्य है कि हम सबका हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए और हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हों पाए। किसके द्वारा?
देह के द्वारा, शरीर के द्वारा, मन के द्वारा नहीं, विचारों के द्वारा नहीं, आत्मा के द्वारा नहीं। निश्चित तौर पे जान लेना, इस शरीर के किए हुए अपराधों की सजा मुझे और आपको इसी शरीर में भोगनी होगी। मैं तो आज कहीं ना कहीं मनुष्य का बीमारी का स्तर बढ़ रहा है, शारीरिक कमजोरियों का स्तर बढ़ रहा है, मनुष्य की आयु दर कम हो रही है। पहले सुनते थे शुगर जो है वो बहुत बड़ी उम्र में जाके होगी, ब्लड प्रेशर बहुत बड़ी उम्र में जाकर होगा। मैं तो आज कहीं ना कहीं निश्चित तौर पर हर दूसरा मनुष्य बीमारी के आलम में है। आज फिट से फिट जिंदगियाँ जो हैं कहीं ना कहीं कमजोरी में हैं। मैं तो कई बार निश्चित तौर पर जान लेना, कई बार मैं और आप अपने खुदाई कलाम में सिंपली इस बात को लिखा है। खुदाई कलाम में क्या लिखा है कि जिस नाप से, जिस नाप से तुम नापते हो तुम्हारे लिए भी उसी नाप से नापा जाएगा। मैं तो शरीर के किए हुए अपराधों की सजा शरीर को मिलेगी और आत्मा के द्वारा और विचारों के द्वारा किए हुए अपराधों की सजा आत्मा को मिलेगी। इसलिए अगर मैं और आप इस शरीर से कोई गुनाह कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर जान लेना, खुदावंद की उस कलाम को याद रखना कि जहां लिखा है जो कुछ तू बोएगा वही काटेगा। अगर आज मैं और आप अपने शरीर का या अपनी देह का इस्तेमाल नाना प्रकार की बुरी बातों के लिए कर रहे हैं, अगर मैंने और आपने कहीं, मैं अक्सर इस, इस बात के लिए खुदावंद से माफ़ी चाहता हूँ, मैं सच में, मैं प्रभु से, मैं नहीं चाहता मेरे साथ ऐसा हो, मैं इसलिए रेगुलर खुदा से माफ़ी माँगता हूँ। मैंने अपनी इस देह से जो गुनाह किए हैं, मैं खुदावंद से चाहता हूँ प्रभु मेरे इस देह के गुनाहों को क्षमा कर, क्योंकि निश्चित तौर पर खुदावंद का कलाम बिल्कुल सीधा है कि जिस नाप से तुम नापते हो, मैंने जिसके लिए जिस नाप से नापा है, प्रभु मेरे लिए कोई क्षमा कर, मेरे लिए ना नापा जाए। क्योंकि निश्चित तौर पे आज कहीं ना कहीं खुदावंद चाहता है कि मैं और आप खुदावंद से क्षमा मांगे। मैं तो इस देह, इस देह की समस्या यही है कि आज ये देह नश्वर इसीलिए हुई है क्योंकि ये गुनाह कर बैठी। अगर ये देह भी परफेक्ट थी, इस देह में कोई परेशानी नहीं थी, इस देह को बदलना नहीं पड़ता, स्वर्गीय देह की कोई आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि ये देह खुद अपने आप में स्वर्गीय देह ही थी। मैं तो अगर इस देह के द्वारा मैंने और आपने गुनाह नहीं किया होता, अगर आदम हव्वा ने इस देह के द्वारा अनाज्ञाकारी होकर परमेश्वर के प्रेम, उसकी दया और उसकी करुणा को तुच्छ ना जाना होता, तो इस देह को स्वर्गीय देह में बदलने की कोई जरूरत नहीं थी। मैं तो ये देह परफेक्ट ने, परमेश्वर ने परफेक्ट बनाई थी, क्योंकि परमेश्वर की कोई भी क्रिएशन इम्परफेक्ट हो ही नहीं सकती। ऐसा नहीं है कि ये वाली देह शैतान ने बनाई है, है भाई? ये देह शैतान ने बनाई, ये देह परमेश्वर ने ही बनाई है। और गुनाह करने से पहले आदम हव्वा के पास यही देह होगी, लेकिन इसके इस देह में कमजोरियाँ इसीलिए आई, बीमारियाँ इसलिए प्रवेश की, मुसीबतें इसलिए प्रवेश की, इस देह का नाश होना इसलिए तय हुआ क्योंकि यह देह परमेश्वर की आवाज को सुनने की जगह, परमेश्वर के वचन के प्रति आज्ञाकारी होने की जगह, परमेश्वर की शिक्षाओं पर चलने की जगह शैतान की आवाज सुनकर शैतान के मार्गों में चलने लगी। मैं तो इसीलिए खुदाई कलाम में लिखा है कि आदम की आयु कितनी थी, फिर धीमे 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 जैसे जैसे मनुष्य गुनाह करता गया, यहाँ तक कि खुदावंद ने फिर भी बड़ा अनुग्रह किया। आदम की आयु भी 900 सालों के आसपास रही, उस जमाने में भी खुदा ने बड़ा अनुग्रह किया। लेकिन नूह के जमाने के बाद खुदावंद, नूह से पहले खुदाई कलाम में क्या लिखा है? वहाँ लिखा है कि नूह के टाइम के लोगों को परमेश्वर ने देखा और खुदा ने क्या कहा, मैं इन्हें बनाकर पछताता हूँ। मैं तो उत्पत्ति की पुस्तक में जहाँ क्रिएशन अकाउंट में परमेश्वर ने कहा कि ये क्रिएशन सबसे बेस्ट है, ये बहुत अच्छी है, ये अच्छी है। और नूह के जमाने में खुदावंद ने कहा मैं इस देह को बनाकर, इस मनुष्य को बनाकर पछताता हूँ। तब खुदा के कलाम में लिखा है नूह के बाद परमेश्वर ने मनुष्य की आयु कितनी कर दी? 120 वर्ष कर दी, घटती गई धीमे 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 धीमे। राजा दाऊद के आते आते फिर राजा दाऊद ने क्या कहा? राजा दाऊद ने अपने भजन में कहा मनुष्य की आयु कितनी? 70। अब कितनी डिसाइड कर दी? मनुष्य की आयु 70, और बल के कारण अगर 80 भी हो जाए तो भी उसका बल जाता रहेगा। वहाँ पर कितनी डिसाइड हो गई? 80। कहाँ एक जमाने में नौ, कहाँ एक जमाने में अनंत काल का जीवन, कभी ना मरने वाला जीवन, कभी ना नाश होने वाली देह, कभी ना बीमार पड़ने वाली देह, ना कभी दर्द, ना कभी थकने वाली देह, ना शुगर जानती, ना बीपी जानती, ना थायराइड जानती, ना कैंसर जानती है, ना डायबिटीज जानती, कुछ भी नहीं जानती। ये देह उस जमाने में बिल्कुल परफेक्ट थी। लेकिन गुनाह करने के बाद, अनाज्ञाकारी होने के बाद सेम देह पर से परमेश्वर का अनुग्रह हट गया। और जब पर मनुष्य अनाज्ञाकारी हो गया, इस देह पे से परमेश्वर का अनुग्रह हट गया। मैंने और आपने परमेश्वर की उस परफेक्ट देह को खंडित कर दिया, तुरंत बीमारियाँ, मृत्यु, मुसीबतें, तकलीफें तब सब मेरे आपके जीवन में प्रवेश कर गई।
और फिर भी मैं और आप नहीं माने, खुदा ने फिर भी बहुत लंबी आयु दी। फिर जब मैं और आप नहीं माने तो नूह के जमाने में खुदा ने 120 कर दिया। फिर हम नहीं माने, फिर खुदा ने 70 बल के कारण 80 कर दिए। लेकिन अभी भी अगर मैं और आप नहीं माने, आने वाली जनरेशन की आयु कितनी हो जाएगी? 50 बल के कारण 60। मैं तो आज ये पक्की बात है। आप पुराने जमाने के बुजुर्गों को उठा के देखिए, हमारे गोल्डी दादा हैं, गोल्डी नाना आज भी साइकिल चलाते हैं 90 के आसपास। बुजुर्गों में की हड्डियों में बड़ी ताकत थी, बुजुर्ग आज भी खेतों में आपको काम करते हुए मिल जाएँगे। और आज की जनरेशन अपने शरीर से गुनाह कर रही है, इसलिए उसका पलटा उसके शरीर पर ही मिलेगा। मैं तो आज ज्यादातर जनरेशन जो है वो परमेश्वर की महिमा अपने शरीरों से करने की जगह ऑफिसों में बैठकर पैसा कमाने में लगी हुई है, पबों में जाने में लगी हुई है, वीडियो गेम और मोबाइल्स गेम देख रही है, वो सारे बुरे काम कर रही है, लेकिन कहीं भी अपनी देह से खुदावंद को महिमा नहीं दे रही। खुदावंद के कलाम में लिखा इस देह को उचित रखने का एक ही तरीका है। खुदावंद की बातें, परमेश्वर का वचन बड़ा अद्भुत है, इसे मैं और आप समझ नहीं सकते। खुदावंद कब कैसे मुझ पर आप पे अनुग्रह करेगा मैं और आप समझ नहीं पाएँगे। खुदावंद ने जब आदम को श्राप दिया तभी इस देह को फिट रखने का तरीका भी बताया। खुदावंद ने इस देह को फिट रखने का तरीका क्या बताया? खुदावंद ने आदम को क्या श्राप दिया? तू अपने पसीने की रोटी खाया करेगा। जब तक मनुष्य अपने पसीने की रोटी नहीं खाएगा तब तक उसकी देह फिट नहीं रह सकती। आज जीवन में बदलाव क्या आ गया है? आज के जीवन में बदलाव यह है कि मनुष्य अपने पसीने की रोटी नहीं खा रहा। आज मनुष्य अपने ब्रेन की रोटी खा रहा है, आज मनुष्य अपने कैलकुलेशंस की रोटी खा रहा है, आज मनुष्य अपने एजुकेशन की रोटी खा रहा है, आज मनुष्य अपने उंगलियों की रोटी खा रहा है कंप्यूटर पर चला चला के। आज मनुष्य पूरे दिन सुबह से शाम तक भले ही बैठा रहेगा लेकिन पसीना नहीं बहाएगा। और जो मनुष्य पसीने की रोटी खाएगा आज भी उस मनुष्य का शरीर फिट होगा। मैं तो हमारे जीवन की बड़ी परेशानी यही है कि मैं और आप खुदावंद के कलाम को हल्के में लेते हैं और खुदावंद के कलाम को समझते नहीं हैं। मैं तो खुदावंद ने ये वरदान भी दिया और खुदा ने ये श्राप भी दिया है कि जो मनुष्य पसीने की रोटी नहीं खाएगा तेरी आयु मैं कम कर दूँगा।
आज ज्यादातर जवानी में हार्ट अटैक हो रहे हैं, ज्यादातर लोग कहीं ना कहीं परेशानियों में हैं, दिक्कतों में हैं, पीड़ाओं में हैं। वो इसलिए हैं क्योंकि वो परमेश्वर की आज्ञा को अनुभव नहीं कर पाए। खुदावंद ने कहा पसीने की रोटी खा तो खा, इसका मतलब तेरा अपने डेली रूटीन में पसीना बहाना जरूरी है, कंपलसरी है। मैं तो आज भी खुदावंद चाहता मैं और आप इस देह से गुनाह कम से कम करें। खुदावंद ने डेफिनेटली अपने विश्वासियों के लिए इस देह को छोड़कर एक और देह रख रखी है, उसमें कोई दो राय नहीं है। खुदावंद के जो विश्वासी जिंदगियाँ हैं उनके लिए खुदावंद ने साफ साफ लिख दिया, खुदाई कलाम में लिखा है कुरिन्थियों पुस्तक में कि नाशवान देह बोई जाती है जिससे कि अविनाशी दशा में जी उठे। डेफिनेटली अब हम इस देह के साथ उस स्वर्गीय आनंद में शामिल नहीं होंगे, लेकिन इस देह को कम से कम सजा मिले, इसके लिए मुझे और आपको इस देह को परमेश्वर की महिमा के लिए इस्तेमाल करना होगा। मैं तो मुझे और आपको वो तालमेल बनाना होगा। वो तालमेल संत पौलुस ने भी उसी देह को खुदा की महिमा के लिए इस्तेमाल किया। ये देह मुझे और आपको दाएँ बाएँ भटकाएगी, ये देह मुझे और आपको अभिलाषाओं की ओर लेकर जाएगी, ये देह मुझे और आपको अपने कंट्रोल में लेगी। लेकिन संत पौलुस क्या कहते हैं? संत पौलुस कहते हैं कि मैं अपनी देह को मारता और कूटता हूँ, मैं अपनी देह को मारता और कूटता हूँ। अब देह को मारने कूटने का मतलब यह नहीं है कि हैंटरों से मार रहे हैं, वो अपनी देह को अपने वश में कर रहे हैं कि इस देह के द्वारा कोई पाप ना हो, इस देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा जो होनी है वो महिमा होने की जगह कोई गुनाह ना हो जाए। मेरे हाथ, मेरे पांव, मेरा शरीर किसी भी तरह की शारीरिक अपराधों में ना पड़े। इसलिए संत पौलुस एक और उत्तम बात कहते हैं, वो कहते हैं मेरी देह में निरंतर एक कांटा चुबाया जाता है। मैं तो परमेश्वर का ये वचन मेरी आपकी जिंदगी के अंदर, मेरी आपकी शारीरिक देह में कांटा चुबाने का काम करता है, आत्मिक जिंदगी में कांटा चुबाने का काम करता है कि मैं और आप गुनाहों से दूर रहें। डेफिनेटली मैं और आप इस देह को छोड़कर जाएँगे। डेफिनेटली विश्वासी जिंदगियाँ उस अविनाशी देह में प्रवेश करेंगे। लेकिन एक सिंपल सी बात आज की, क्या अगर इस देह ने गुनाह किया तब क्या मुझे और आपको वो अविनाशी देह मिलेगी?
असंभव, क्योंकि पाप पाप है, चाहे वो देह से किया जाए, चाहे वो आत्मा से किया जाए, चाहे वो विचारों से किया जाए, पाप पाप है। मैं तो इस देह का अपराध भी उसके लेखे में है, उसके भले और बुरे कामों के लेखे में है, इस देह के द्वारा किया हुआ अपराध भी। और उसके लिए भी लिखा है उसका भी क्या होगा? न्याय होगा। अगर मैं और आप इस देह को शुद्ध नहीं कर सकते तो निश्चित तौर पर जान लेना, मुझे और आपको आने वाले स्वर्गीय लिबास की बाट जो ना छोड़ देनी चाहिए। अगर मैं और आप सोच रहे हैं कि मैं और आप इस देह से गुनाह करें, इस देह का मैं और आप कैसे भी इस्तेमाल करें और आने वाली स्वर्गीय देह में मैं और आप शामिल हो जाएँगे, उस अनंत काल के जीवन में मैं और आप शामिल हो जाएँगे, तो मैं और आप जिंदगी की सबसे बड़ी भ्रांति में हैं। मुझे और आपको आत्मा को शुद्ध करने के साथ साथ मुझे और आपको अपनी शारीरिक देह का भी ध्यान रखना होगा। मुझे और आपको इस शारीरिक देह को भी खुदा की महिमा के लिए इस्तेमाल करना होगा। मुझे और आपको इस शारीरिक देह को भी पवित्र, जीवित और परमेश्वर के सामने भावते हुए बलिदान करके चढ़ाना होगा। जैसे संत पौलुस रोमियो की पत्री उसका बारहवां अध्याय और उसकी पहली आयत में कहते हैं, वो कहते हैं, भाइयों मैं तुम्हें परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और भावते हुए बलिदान करके चढ़ाओ। मैं तो डेफिनेटली खुदावंद चाहता है कि मैं और आप इस देह का भी उतना ही ध्यान रखें जितना मैं और आप आत्मिक देह का ध्यान रखते हैं, जितना मैं और आप आत्मा की चिंता करते हैं, जितना मैं और आप विचारों की चिंता करते हैं, जितना मैं और आप अपने आत्मिक जीवन की चिंता करते हैं, उतना ही अपनी इस देह का भी इस्तेमाल करें। मैं भी नहीं कर पाता बहुत बार, मैं भी लापरवाह हूँ, मैं खुद भी इस देह से गुनाह करता हूँ, लेकिन खुदावंद क्षमा करने वाला है। अपने चरणों, अपनी जिंदगी को खुदावंद के चरणों में लेकर आए, प्रभु से कहें, प्रभु तू मेरे अपराधों को क्षमा कर, खुदावंद मेरी देह को पाक और पवित्र कर, परमेश्वर मेरी जिंदगी को अपनी महिमा के वास्ते और अपने जलाल के वास्ते इस्तेमाल कर। दुआ करें, प्रभु जाने जाने खुदावंद मैंने अपनी देह से गुनाह करे, प्रभु ये।